हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों आज हम करने वाले हैं इस चैप्टर का रिवीजन थोड़ा सा, और चैप्टर हो गया हमारा कंप्लीट। तो चलिए रिवीजन करने की कोशिश करते हैं वर्कशीट के थ्रू ही। पहुंचते हैं अपना वर्कशीट पे। तो जब हम इस चैप्टर को देखते हैं बच्चों, तो बेसिकली हम क्या देखते हैं कि जो जंतुओं में पोषण है उसमें तीन चीज़ें हैं, यानी न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट, पोषण की आवश्यकताएं, फिर है mode of intake of food, भोजन के अंतर्ग्रहण की विधियां, और utilization of digestive food in the body, यानी पाचित भोजन का उपयोग। अब जो डाइजेशन है एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसमें कई सारे स्टेप होते हैं, यानी कि पोषण एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें कई सारे प्रोसेस होते हैं। पहला है इंजेशन यानी अंतर्ग्रहण, दूसरा है डाइजेशन यानी पाचन, फिर है एब्जॉर्प्शन यानी अवशोषण, फिर है एसिमिलेशन यानी कि स्वांगीकरण, और आखिरी में इजेशन यानी कि निष्कासन। अब मानव पाचन तंत्र में बहुत सारे चीज़ें या पार्ट्स होते हैं, उनमें ये सारे प्रोसेस होते हैं। इंजेशन जैसे कि मान लीजिए कहाँ हो रहा है, बकल कैविटी में, मुख ग्रहिका में। फिर ओसोफेगस ग्रासिका, जो डाइजेशन है वो कहाँ पे हो रहा है, स्टोमक या आमाशय में बच्चों, ठीक है। एब्जॉर्प्शन और एसिमिलेशन कहाँ हो रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन और में आपका, जिसे हम क्या कहते हैं, क्षुद्रांत। बृहदांत में क्या हो रहा है, जो आपका मलाशय है पूरा पूरा चीज़ें इजेशन के लिए तैयार हो रही है, और गुदिका या एनस है जैसे जिसमें क्या हो रहा है, इजेशन हो रहा है पूरा पूरा आपका। फिर चीज़ आती है बच्चों रूमिनेंट्स। तो जो घास खाने वाले जानवर होते हैं जैसे गाय, भैंस, हिरण, वो क्या कहलाते हैं, रुमंती होते हैं और रूमिनेंट्स कहलाते हैं। यानी कि the grazing animals like cow, buffalo and deer are known as ruminants. They quickly ingest, swallow their leaf food and store it in rumen. यानी कि बेसिकली होता क्या है कि वो फूड को स्टोर कर लेते हैं रूमन में, इसी वजह से वो रूमिनेंट कहलाते हैं बच्चों, ठीक है। आसान शब्दों में अगर याद करना हो तो आपको। और कुछ अंतराल बाद क्या होता है, उनके मुख में वो खाना आता है और धीरे धीरे उसे जुगाली करके पचाते हैं, ठीक है। फिर क्या कह रहा है बच्चों, ये कुछ क्वेश्चन पूछ रहा है आपके कि नीचे दिए गए फिगर में आपको डाइजेस्ट सिस्टम के पांच पार्ट बताने हैं। तो ये ऊपर पार्ट है, इसमें से आप बता सकते हैं बच्चों। फिर क्या है, मानव पोषण मुख्य चरण, the main step of digestion in humans. तो ये रहे आपके, इसे भी आप कर सकते हैं। चलिए अब अगली वर्कशीट देखते हैं।
इसमें बच्चों कुछ कीवर्ड दिए हुए हैं, जैसे कि Nutrition, ठीक है, जिसे हम क्या कहलाते हैं, पोषण कहलाते हैं बच्चों, ठीक है। पोषण में क्या हुआ कि हमारा जो ऊपर वाला भाग है जिसमें ingestion, digestion, absorption, assimilation, egestion हमने पढ़ा, यानी कि आपका कौन सा अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण, निष्कासन, ये वाला चीज इसमें बताई गई है। फिर है डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि पाचन तंत्र। ये क्या कहलाता है, ये इसमें क्या चीज़ें हैं कि इसमें बहुत सारी चीज़ें अटैच है। डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हो गया, एसोसिएट ग्लैंड हो गया, यानी कि पाचन तंत्र में बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपका जो आपका आहार नलिका है और उससे जुड़े जो चीज़ें रिलेटेड हैं वो पूरी पूरी। फिर है बाइल जूस या पित्तरस जिसे बोलते हैं बच्चों, इसका क्या रिसाव करता है, इसका लीवर जो होता है उसमें फैट का जो डाइजेशन है यानी वसा का डाइजेशन है वो होता है, उसके बारे में बताया गया है। फिर है मिल्क टीथ यानी दंत टीथ जो बोलते हैं, दूध के दांत जिसे हम बोलते हैं या फिर सीधी भाषा में, उसके बारे में बताया गया कि वो एक से दो साल की एज में आ जाते हैं और छः से आठ साल या नौ साल की एज में गिर जाते हैं। फिर रूमिनेंट या रुमांती जो एनिमल होते हैं वो कैसे होते हैं, जुगाली करने वाले, जो काऊ, बफेलो, डियर या गोट है, यानी कि गाय भैंस वाले जो आपके एनिमल है वो। फिर है आपका सूडोपोडिया जिसे हम कुटपात भी कहते हैं, यानी कि जो आपका फाल्स फुट कहलाता है, ठीक है। वो क्या है, एक प्रोजेक्शन है, यानी कि एक ऐसी जगह है जो कैप्चर करती है फूड को, यानी कि फूड को पकड़ती है, और इसका एक फोटो दिया हुआ है। अब जो बेसिक चीज़ हमें याद करनी है वो क्या है कि डाइजेशन क्या करता है, फूड से ऊर्जा को लेकर के हमारे शरीर के जो दैनिक प्रक्रिया है उन्हें चलाने में काम आता है, ठीक है। इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन है, आप इसे देख सकते हैं बच्चों। तो बच्चों ये हो गया आज आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और बच्चों जल्द ही आपके बाकी जो चैप्टर्स दो बचे हुए हैं वो भी आपके पास आने वाले हैं, तो चैनल पे जुड़े रहें बच्चों। Thank you.